नमस्कार दोस्तो यू तो किसी भी देश का आंखरी गाउं या इस्थान होना सोभाविक बात है लेकिन कूछ इस्थान अपने विशेस्थाओं के कारण महतपून होते हैं तो दोस्तो आज हम हमारे 36 गर राज्यके आखरी गाउं आमा मुरा का आपको सफर कराने वाले हैं आमा मुरा कोई आम गाउं नहीं है, ये वही गाउं है जहां चुनाओ के समय पर चुनाओ अधिकारियों को हेलिकाप्टर के सहाथा से इस गाउं तक के पहुँचाया जाता है और तो और इस गाओं में बिजली का भी सुईधा नहीं है। सिर्फ यहां सोलर पैनल का उपयोग करते हैं। और इस गाओं से कोशो दूर तक कोई भी सड़क नहीं है। और इस गाओं में पहुचने के लिए सिर्फ पैडगरी पकडंडी रास्तों के सहता से पहुचा जा सकत तो दोस्तो आमामोरा में जंगल, पहाड और खुबसूरत खुबसूरत वाटरफॉल भी देहने को मिलेगा। आमामोरा गरियबन से तक्रीबन सतर किलुम्टर के दूरी पर इस्थित है। और धवलपूर से आमामोरा जाने के लिए मार्ग मिलता है। आमामोरा गाउं पहुंसते तक आपको छोटा-चोटा गाउं देखने को मिलता रहेगा। साथी साथ आपको आमामोरा गाउं तक के जाते तक आपको गम से कम चार से पांच नदी भी पार करनी पड़ेगी। पकी रोड भी आपका साथ छोड़ देगा। उबडख खाबड रास्तों को आपको टाय करते हुए पगडंडी रास्तों पे चलना होगा तभी जाके आप आमा मुरा गाउं तक के खुबसूरत सववादियों को देख पाएंगे और यहां आपको पहाडी पहाड नजार आएंगे पहाड आपको देखने को मिलेगा काफी ख़तरनाक और खुबसूरत सब्सूरत सब्सूरत फिर से बारिस चालू होने वाला है यहां पे तो हमें इसी उबढ़ खाबर पकडंडी रास्तों पे गाड़ी चलाते हुए आमा मुरा गाउं तक के पहुचना होगा और ऐसा कहा भी जाता है कि यह नक्सल परभावी छेतर है वाफी ज़्यादा खतरनाक रास्ता और चिख सकते हैं दिखाता हूंगा तकराना है वह जिस्ता रोड़ी जन्गा खराब यहां पे रोड़ी जन्हीं है यहां को फूला जंगल जारी से होते हुए आए अज़ी जाती हुआ है अज़ी जर्ना वगरा मिल नहीं का गा हाँ वाटर पॉल है आम्मा मोरा कदे हरे हुए आजपास में वाटर खॉल जर्ना यहां आजपास में वाटर खॉल कथिह कर अधिन बाबा जंचर हुआ है कि अधिन अधिनल हला हुट जणना वन कि ना इस नाम का रही यहां इचपास ना कथियुआ दी जिर गंविक प्तो Reg strike का पाली जवेड़ी कपक की 10 पर कर केंदिं में टाबिकरbukक्तूं तो दोस्तों यहां पर भी एक बार पूछ लेते हैं कि हमा मुरार जाने के लिए मार्ग कि धर से जाते हैं तो तो दोस्तों आमा मुरा गाउं जाते तक आपको छोटा छोटा गाउं इसी प्रकार से देखने को मिलता रहेगा और पहाड के नीचे यह गाउं बसा हुआ है एक छोटा सा गाउं है और यहां पर गली हम जा रहे हैं तो यहां पर छोटा सा एक रास्ता बना हुआ है और सामने आपको फिर से पकड़न्डी रास्तों को तै करते हुए नदी नाला को पार करते हुए हमें आमा मुरा काउं तक के जाना होगा और यहां भी बिजली की वो सुईधा नहीं है यहां अभी तक बिजली आया नहीं है और यहां सिर्फ सोलर पैनल का उप्योग करते हैं इसकार लभी तो इसकार से यहां पर यहां पर शुवषर सा पहाड और जंगल से घिरा हुआ यह गाउं भी है और गाउं का क्या नाम है पता नहीं है तो चलिए पूरा आपको दिखाते हैं कैसा है तो दोस्तों देख सकते हैं हम लोग उस जगह पर पूंचने वाले हैं पर बन्या टोड़ा वाटरफॉल भी वो भी आपको दिखाने वाले हैं उससे पहले आपको दिखाते हैं यहाँ पर देख सेंट ट्रेक्टर वेगरा खराब हो चुका है इतना जादा यहाँ पर रोड ख बाइता से हमें अमा मुरगाउन तक के जाना होगा है अनुद्ध पर तक देख गई देख लाष्टा के लिपक्राश्टा थोड़ा खराफेने डिख मोटर साइकल ची जटेख है पाउ हाँ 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 जख जब ड़ी यहाँ पर अब नग्याने जब्ट कर दोस्तों आपको कास्मीर जासा नजारा आमामौरा गाउन जाते तक मिलता रहे और यहां पर देख सकते हैं, और एक ठीच ऺड़ा णायम हम Morat Howard जाते तक कि यहां पे मिलता रहेगा और यहां पे खुप्सूरत खुप्सूरत सा घर बना हुआ है पहाडों के नीचे पे यहां गाओ बसा हुआ है और पकडंडियों के सहरे से हमें अमामुरा गाओं तक के जाना होगा और यहां पे आपको छोटा छोटा घर जोपड़ी बना के लोग रहते हैं जादा खास करके यहां कमार जनजाती की लोग इस गाओं में जादा निवास करते हैं और अमामुरा में जाके हम पता करेंगे कौन से जनजाती की लोग अमामुरा गाओं में निवास करते हैं यह देख सकते हैं पकडंडी रास्तो के सहिता से हम अब पहुंचने वाले हैं आमाइमुरा गाओं के तरह कि दोस्तो अखिरकार हम कुछ Studios के हैं आमामुरा गाओं जो कि 26 रख सबसे उंचा गाओं भी कहा जाता है तो आपको अभी दिखाने वाले हैं गाओं का कूरा विलेज स्वीधा है या नहीं है और यहां पर नेट वर्क कर भी सुईधा है यह पूरी जानकारी आपको इस वीडियो पर देखने को मिलेगी पहुंचुके हैं अमामगोरा गाओं में और अभी अच्छा खासा आपारिस हुआ है और चलते हैं आपको खूपसरश से यहां पर देखने को मिलेगा ही नहीं कि इतना उबढखाबा रोड है यहां पर देखने को पच्चे लोगे इस नहीं है बैटे हुए देखने को सुरू करते हैं तो दोस्तों आपको पहले अमामगोरा गाओं को पुरा घूम के दिखाते हैं कि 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 प्रकार से लोग यहां पर निवास करते हैं और कौन-कौन से स्विधा उपलब्द है यह आपको दिखाते हुए चलेंगे और यहां पर देख सकते हैं सामने पर लोग अपने घ प्रफार से है यहां का खूब्सूरस लगता है घर यहां का और सब अलग अलग घर यहां पर आपको देखने को मिलेगा इस जगह पर जोपड़ी बनाके ज्यादा खास लाते इस जगह पर लोग रहते हैं आमा मुरा गाउं में और यहां पर पहाडों से घीरा हुआ है आमा सहब को आपको दिखाते हुए चलेंगे आसे है यहां पर अःसे डिखाते हैं इंसरद आप मोहला को दिखाते हैं नहीं पर बिली कर श्विधा नहीं है लेकिन ऐसा नहीं है अब इस जग़ाप पर पिली का श्विधा पूछ चुका है यहां पर पोल अगरा क्वाओर सब्सक्टि लगा हुआ है लेकिन लाइट शालू है यह पना यह पता नहीं है लेकिन गाउं का विलेज तो फी अच्छा खासा यहां पे है गाउं मस्चान तवातावरन है और इस जगह पर इसकूल भी खुला हुआ है और यहां पे बगल पे आपको देहने को मिलेगा आसराम भी है यहां पे और देख सकते हैं यहां पे लोग बैठे हुए हैं और जादा इस जगह पे कमार जन जाती के लोग निवास करत और इस प्रकार से जूपड़ी बनाके ज्यादा खास करके इस जगह बिर रहते हैं और यहां गाओं अनक्सल प्रभावित छेत्र के होने के कारण से बहुत ज्यादा डारवना और लोग भी यहां के बहुत ज्यादा खतरनाक जैसे लगते हैं आमामोरा गाओं का खुब्सूर